प्रवार्ट जाएंगे तो उनके क्वालिफिकेशन के सपने टूड जाएंगे वो चाहेंगे कि एक अच्छे मार्जन से इस मुकाबले को जीतें ताकि नेट रॉन रेट में भी वो आरसीबी से उपर जा सके पर क्या होने वाली है इसकी प्लेइंग एलेवन और क्या होनी चा साथ हो सके यह मैं आपको जरा बता देता हूँ पहले प्लेइंग एलेवन की बात कर लेते हैं मुम्मा इंडियन की तरफ से आपको दिखेंगे इशान किशन, रोहित शर्मा, सूरे कुमार यादव, निहाल वधेरा, टिम डेविड, वी विनोद, कैमरन ग्रीन, क्रिस प्यूष चावला, जेसन बेरंडरॉफ और अकाश मद्वाल अब बात कर लेते हैं सन्राइज जाइदराबाद की तो वहां आपको दिखेंगे अभिशेक शर्मा, राहुल तृपाथी, एडन माकुम, हेंरिक क्लासेन, हारी ब्रूक, ग्लेन पिलिप्स, अब्दुल समाद, नितिश कुमार, रेड़ी, मयंग डागर, भुवनेश्वर कुमार, कार्तिक त्यागी और अनसन इंपक्ट प्लेयर, टीन अटराजन आपको दिख सकते हैं, अब फांटेसी लेवन की टीम की बारी आती है, तो विकेट कीपर के लिए आप चुनिए इशाहन किशन को कमाल की फॉर्म में है, पिछले मैच के अंदर भी 59 रंस की लाजवाब पारी खेल के आ रहे हैं, कप्तान के लिए मुझे लगता है, सूरे कुमार यादव से अच्छी चोइस हो नहीं सकती, पिछले मैच में अला की रन नहीं आए थे पर इनकी जो फॉर्म है, वो बहुत कमाल की है और इनके बल्ले से लगातार रन आ रहे हैं, वाइस कप्तान के लिए चूज कीजिए हेंरिक लसेन को, पिछले मैच के शतक वी रहे हैं, कमाल के शतक लगाके आ रहे हैं, और ये इस मैच के अंदर भी रन बनाने वाले हैं, बैच्छमन की बारी आती है तो निहाल वदेरा और Cameron Green को जरूर अपनी टीम में रखिए, साथ ही साथ रोहिच शर्मा और Harry Brook को भूलिये मत, Harry Brook इसी सीजन एक शतक भी जड़ चुके हैं, अब बात कर लेते हैं गेन बाजों की तू प्यूश चावला और मयांक मार कंडे को अपनी टीम में रखिए, ये दोनों ही लेक्स पिनर तो पंजा खोल के आ रहे हैं और इन दोनों की स्विंग ये इन बाजी पढ़ने में बहुत मुश्किल हो सकती है बल्ले बाजों को, पर क्रिकेट से जुड़ी ऐसी ही ख़बरों के लिए हमारे साथ बने रहे हैं, क्रिकेट अडिक्टर चानल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक करना ना भूले हैं